उमर भाई, अभी आप अपने पिता के शव को देख के आए हैं, क्या कहना चाहेंगे? क्या क्या स्थिति है शव को देखने के बाद क्या स्थिति लगे?
क्या स्थिति है देखने के बाद आपको क्या लग रहा है?
भैया क्या लग रहा है इसको बताने से क्या फायदा? जब माननीय न्यायालय में बता रहे हैं।
जी जी जी।
माननीय न्यायालय के समक्ष विधायक जी ने लिख कर दिया, 19 तारीख को उनको खाने में जहर दिया। क्या हो गया? तबीयत बिगड़ी, आईसीयू लाए गए, बीमार थे। 12 घंटे के अंदर इतना प्रेशर पड़ा कि डॉक्टर स्वतंत्र रूप से इलाज भी नहीं कर पाए। आईसीयू से आप लोगों ने कभी नहीं सुना होगा कि आईसीयू से इंसान वार्ड में जाता है, प्राइवेट वार्ड में जाता है, या आईसीयू के बाद जो यूनिट होता है उसमें जाता है। यहाँ आईसीयू के बाद सीधा तन्हाई बैरिक जेल की, और तन्हाई बैरिक जेल की, और उसका आलम यह है कि आज हार्ट अटैक हुआ उनको, और हार्ट अटैक के बाद जो सब बात आप लोग के सामने।
प्रशासन शव को सुपुर्द करने का
शव में कुछ संदिग्ध समझ में आया? शव को देखकर किसी तरह का संदेह?
देखिए, मैंने चेहरा देखा है सिर्फ, और जो हम लोगों को पापा ने खुद बताया है उसके मुताबिक यही है कि उनको स्लो पॉइजन दिया जा रहा था, जिसको वो कई बार से माननीय न्यायालयों में, बल्कि अब तो सारे देश में सब Media के माध्यम से सबको ये बात जान चुका है कि हम पूरा परिवार हमारा और खुद हमारे फादर इस बात को कहते रहे कि हमें जहर दिया जा रहा है, लेकिन कहाँ सुनवाई, क्या सुनवाई?
शव के लिए प्रशासन से क्या बात हुई, कब सौंपेंगे?
क्या पोस्टमार्टम कब तक होगा?
हमारी कोई बात नहीं हुई है। घर के बड़े बड़े जो हैं अफजाल बाबा जो सांसद जी, उनकी बात हुई डीएम साहब से और सबसे, वही वही बात कर रहे हैं, वही बात।
हाँ, अब वो आएँगे सांसद जी?
नहीं, वो आएँगे नहीं, वो बात कर रहे हैं। अब सुबह से हमको अपडेट करेंगे। उनकी तबीयत नहीं ठीक है, वो इस समय दवा लेकर किसी तरह उनको लेटाया गया।
पोस्टमार्टम के लिए क्या कह रहा है प्रशासन? कब तक?
सुबह होगा पोस्टमार्टम, सुबह मजिस्ट्रेट की निगरानी में पोस्टमार्टम होगा।
सुबह होगा।
कितने डॉक्टर का पैनल बनाया गया है, क्या कुछ जानकारी दी गई?
अब ये सब वो लोग जानेंगे।
यूपी के कद्दावर नेता, आप उन्हें बाहुबली कहें, गैंगस्टर कहें, जो भी कहें, लेकिन समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता, पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी का आज निधन हो गया है। उनके निधन से न सिर्फ उत्तर प्रदेश बल्कि देश की राजनीति में हलचल मची हुई है। आपको बताते चले कि मुख्तार अंसारी गंभीर रूप से बीमार थे, उनकी उम्र तकरीबन 60 साल हो चली थी और आज जब उनकी मौत हुई तो मौत की जो वजह बताई गई है वो दरअसल हार्ट अटैक बताई गई है। लेकिन नेताओं की तरफ से जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं वो काफ़ी चौंकाने वाले हैं, काफ़ी गंभीर हैं। कई पॉलिटिकल लीडर ऐसे हैं जिन्होंने उन पर, यानी जो हुकूमत है, उत्तर प्रदेश की सरकार है, प्रशासन है, जेल प्रशासन है, उन पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। आइए वीडियो में आगे हम आपको बताते हैं और न्यूज़ के हवाले से हम आपको समझाते हैं कि दरअसल लोगों ने, खास करके जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, उन्होंने मुख्तार अंसारी के निधन पर अपनी प्रतिक्रिया किस तरीके से दी है। बने रहिए दोस्तों। टीवी नाइन नववर्ष अपने वेब पोर्टल पर लिखता है कि मुख्तार अंसारी की मौत को पप्पू यादव ने बताया साजिश।
तेजस्वी बोले, संवैधानिक हत्या, जाने किसने क्या कहा। दोस्तों, सबसे पहले आपको बताते हैं कि समाजवादी पार्टी ने क्या लिखा। समाजवादी पार्टी ने एक्स पर, ट्विटर पर लिखा कि पूर्व विधायक श्री मुख्तार अंसारी जी का इंतकाल दुखद, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, शोकाकुल परिजनों को ये असीम दुखद सहने का संबल प्राप्त हो। वहीं दोस्तों, बीजेपी नेता डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने लिखा है, कहते हैं कि अति का अंत अति भयानक होता है। कुख्यात डॉन या यूं कहें कि समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी को 40 सालों तक कोई अदालत, कोई कानून उसे सजा नहीं दे पाया और उस पर कुल इकसठ मामले दर्ज रहे। माफिया डॉन मुख्तार अंसारी बीते चार दशकों तक अपराध की दुनिया का बड़ा नाम रहा, लेकिन उसे पहली सजा सितंबर 2022 में हुई थी, जब प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार आई थी। उन्होंने काफी बड़ा पोस्ट लिखा है। तो कुल मिलाकर के बीजेपी के जो नेता हैं, प्रवक्ता हैं, उन्होंने कहा है कि कहीं ना कहीं अंत हुआ है अंसारी का, और अंसारी पर जो गंभीर आरोप लगे थे उसके बारे में उन्होंने डिटेल से बताया। उन्होंने ये भी कहा कि सबसे पहले अगर उन्हें सज़ा हुई तो योगी सरकार में उन्हें सज़ा दी गई है। दोस्तों, मुख्तार अंसारी की मौत पर आइए जानते हैं पप्पू यादव ने क्या कहा, क्या लिखा। पप्पू यादव ने लिखा कि पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी जी की सांस्थानिक हत्या कानून, संविधान, नैसर्गिक न्याय को दफन कर देने जैसा है। यानी उन्होंने कई गंभीर आरोप लगाए हैं और सीधे तौर पर इन्होंने यानी पप्पू यादव ने योगी सरकार पर निशाना साधा है। अब आइए बात करते हैं तेजस्वी यादव की। तेजस्वी यादव ने मुख्तार अंसारी की मौत पर क्या लिखा है, आपको सुनवाते हैं। यूपी से पूर्व विधायक श्री मुख्तार अंसारी के इंतकाल का दुखद समाचार मिला। परवरदिगार से प्रार्थना है कि दिवंगत आत्मा को शांति तथा शोकाकुल परिजनों को दुखद सहने की शक्ति प्रदान करे, यानी दुख सहने की शक्ति प्रदान करें। दोस्तों, तेजस्वी यादव आगे लिखते हैं कि कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी कि उन्हें जेल में जहर दिया गया है, फिर भी मामले को गंभीरता से नहीं लिया गया। तो कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव का कहना है कि जो आशंका उन्होंने जताई थी, जो उन्हें शकोशुबा थी, उसको लेकर के जो हुकूमत है, यूपी सरकार है, जिला प्रशासन है, जेल प्रशासन है, उन्होंने इसको गंभीरता से नहीं लिया। ओवरऑल आप क्या सोचते हैं? पहले अतीक अहमद की हत्या होती है और अब मुख्तार अंसारी की मौत होती है, क्योंकि हम एलिगेशन किसी पर नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि जो रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट में हार्ट अटैक दिखाया गया है। खैर बहरहाल, आप इस पूरे मामले को लेकर के ओवरऑल क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दे सकते हैं। अगर वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।